ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं विभाष कुमार झा। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। प्रदेश में एक दिसंबर से शुरू होगी समर्थन मूल्य पर धान खरीदी। किसानों को अपने बारदानों में भी धान बेचने की मिलेगी अनुमति। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रांत संघचालक ने कहा कि छत्तीसगढ़ में धर्मांतरण की स्थिति चिंतनीय, इसे रोकने कानून बनाने का स्वागत करेगा संघ। छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस पर आयोजित राज्योत्सव का हुआ समापन। अगले वर्ष से स्वामी विवेकानंद की जयंती पर छत्तीसगढ़ लोककला, साहित्य और युवा महोत्सव का होगा आयोजन। और छत्तीसगढ़ पुलिस में सिपाही से हवलदार और हवलदार से एएसआई के करीब चार हजार पदों पर जल्द होगी पदोन्नति। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में इस वर्ष समर्थन मूल्य पर धान खरीदी एक दिसंबर से शुरू होगी। खाद्य मंत्री अमरजीत भगत ने आज अपने निवास कार्यालय में विभागीय अधिकारियों की बैठक लेकर धान खरीदी की तैयारियों की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि धान खरीदी के दौरान प्रदेश के सीमावर्ती इलाकों में अन्य राज्यों से अवैध तरीके से धान के परिवहन की शिकायतें मिलती रहती हैं। इसलिए अन्य राज्यों से धान के अवैध परिवहन को रोकने के लिए प्रदेश के सीमावर्ती इलाकों में कड़ी निगरानी सुनिश्चित की जाए। उन्होंने कहा कि इस वर्ष राज्य सरकार द्वारा 105 लाख मीटरिक टन धान खरीदी का अनुमान किया गया है। उन्होंने कहा कि धान खरीदी की सुचारू व्यवस्था के लिए सभी खरीदी केन्द्रों पर पर्याप्त बारदाना उपलब्ध होना चाहिए। खाद्य मंत्री ने कहा कि धान खरीदी से संबंधित मंत्रिमंडलीय उप समिति की सिफारिश पर किसानों को अपने बारदाने में भी धान बेचने की अनुमति दी जाएगी। बैठक में अधिकारियों ने बताया कि प्रदेश में तेईस सौ से अधिक सहकारी समिति केन्द्रों के माध्यम से धान खरीदी की जाएगी। इस वर्ष करीब एक लाख तेरह हजार नए किसानों ने पंजीयन कराया है। अब तक धान बेचने के लिए पूरे प्रदेश में बाईस लाख छियासठ हजार से ज्यादा किसानों का पंजीयन हो चुका है। मुख्यमंत्री के निर्देश पर नए किसानों के पंजीयन की तिथि दस नवंबर तक बढ़ा दी गई है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रांत संघचालक डॉक्टर पूर्णेन्दु सक्सेना ने कहा है कि देश इस समय आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। इसके तहत संघ के स्वयंसेवक समाज और विभिन्न संस्थाओं के साथ मिलकर काम करेंगे। इसके अलावा संघ की ओर से स्वतंत्र आयोजन भी होंगे। आज रायपुर में एक पत्रकारवार्ता में डॉक्टर सक्सेना ने कहा कि स्वाधीनता संग्राम के अज्ञात सेनानियों की जीवनी को समाज के सामने लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संघचालक डॉक्टर मोहन भागवत आगामी 19 नवंबर को रायपुर आएंगे। पत्रकारवार्ता में संघ के प्रांत प्रचार प्रमुख कनीराम भी मौजूद थे।
धर्मांतरण पर किए गए सवाल के जवाब में डॉक्टर सक्सेना ने कहा कि किसी एक समुदाय की संख्या को बढ़ाने के लिए लालच देकर या धोखे से मतांतरण करवाना सही नहीं है। उन्होंने कहा कि यदि धर्मांतरण या मतांतरण को रोकने के लिए कानून बनता है तो हम उसका स्वागत करेंगे। डॉक्टर सक्सेना ने कहा कि प्रदेश में धर्मांतरण की स्थिति चिंतनीय है। इसे रोकने के लिए संघ की छत्तीसगढ़ इकाई द्वारा श्रद्धा जागरण का कार्य किया जा रहा है। दीपावली के दौरान पटाखों पर प्रतिबंध लगाए जाने के संबंध में डॉक्टर सक्सेना ने कहा कि पर्यावरण का संरक्षण एक निरंतर चलने वाला कार्य है। केवल दीपावली के दिन पटाखों को प्रतिबंधित करने से इस समस्या का समाधान नहीं होने वाला है। विश्व के अनेक देशों में पटाखों का उपयोग होता है, इसलिए पटाखों पर प्रतिबंध के मामले को एकाएक फैसला करने की बजाय इस विषय को समग्रता से देखना होगा। डॉक्टर सक्सेना ने कहा कि पटाखों पर प्रतिबंध लगाने से पहले इससे लोगों को मिलने वाले रोजगार के बारे में भी विचार करना होगा। प्रांत संघ चालक ने कहा कि सिख पंथ के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी के चार सौवें प्रकाश वर्ष पर संस्थाओं के द्वारा मिलकर कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में संघ के स्वयंसेवकों ने लाखों की संख्या में सेवा कार्य किए। डॉक्टर सक्सेना ने कहा कि वर्ष 2025 में संघ के सौ वर्ष पूरे होने वाले हैं। इसे ध्यान में रखते हुए संघ का मंडल स्तर तक विस्तार किया जाएगा। अभी देश में करीब साढ़े छह हजार विकासखंडों में से साढ़े पांच हजार से अधिक विकासखंडों में संघ का कार्य संचालित हो रहा है। प्रदेश की आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को हड़ताल के समय का रुका हुआ मानदेय दिवाली के पहले दिया जाएगा। महिला और बाल विकास मंत्री ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। आदेश के अनुसार कुछ समय पहले हड़ताल पर जाने वाली सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को उनके आंदोलन की अवधि का मानदेय दिवाली से पहले दे दिया जाएगा। इस बीच राज्य सरकार ने मध्यान्ह भोजन योजना के अंतर्गत कार्य करने वाले रसोइयों की मासिक मानदेय राशि बारह सौ रूपये से बढ़ाकर डेढ़ हजार रूपये कर दी है। आजादी के अमृत महोत्सव पर आकाशवाणी समाचार स्वाधीनता संग्राम और उसके गौरवशाली इतिहास पर विशेष अमृत महोत्सव प्रश्नोत्तरी आयोजित कर रहा है। श्रोताओं, यह प्रश्न राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित प्रश्नोत्तरी स्पर्धा के तहत पूछा जाएगा। इसके लिए इसका जवाब प्रादेशिक बुलेटिन के क्विज के लिए निर्धारित ईमेल या मोबाइल नंबर के बजाय आज के प्रश्न के बाद बताए जाने वाले व्हाट्सएप नंबर और ईमेल पर भेजना है। अमृत महोत्सव के तहत आज का प्रश्न है, पुणे में आर्य महिला समाज की स्थापना करने वाली महिला समाज सुधारक का नाम बताएं। श्रोता अपने उत्तर व्हाट्सएप नंबर आठ आठ दो छह पांच चार छह दो छह दो पर या email ID Amrit Mahotsav quiz at the rate Prasar Bharati dot G O V dot in पर भेज सकते हैं। इस प्रतियोगिता के लिए एक भाग्यशाली प्रतिभागी को विजेता चुना जाएगा और कल के समाचार प्रभात में उनके नाम की घोषणा की जाएगी। विजेता को ई प्रमाण पत्र और सांकेतिक पुरस्कार दिया जाएगा। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस पर आयोजित पांच दिवसीय राज्योत्सव कल संपन्न हो गया। रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में आयोजित राज्योत्सव के समापन समारोह को संबोधित करते हुए राज्यपाल सुश्री अनुसुईया उइके ने कहा कि छत्तीसगढ़ राज्य हर क्षेत्र में निरंतर प्रगति कर रहा है। उन्होंने इस अवसर पर छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण में योगदान देने वाले पुरखों का भी स्मरण किया। राज्यपाल ने कहा कि छत्तीसगढ़ में कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती प्रदान करने के लिए ठोस प्रयास किए जा रहे हैं। यहां के स्व सहायता समूह से जुड़ी पचास लाख से अधिक महिलाएं स्वयं के साथ साथ परिवार और समाज को भी सशक्त कर रही हैं। राज्यपाल ने राज्य स्थापना दिवस पर आयोजित राज्य अलंकरण समारोह में छत्तीसगढ़ की विभिन्न विभूतियों को उनकी उपलब्धियों और प्रदेश के विकास में योगदान के लिए राज्य अलंकरण सम्मानों से विभूषित किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि छत्तीसगढ़ में मौजूदा सरकार ने यहां की संस्कृति और परंपरा को पुनः स्थापित करने के साथ ही छत्तीसगढ़ी बोली भाषा को आगे बढ़ाने का कार्य किया है। श्री बघेल ने कहा कि छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद समाप्ति की ओर है। समारोह को नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक, गृह और पर्यटन मंत्री ताम्रध्वज साहू और संस्कृति मंत्री अमरजीत भगत सहित कुछ अन्य मंत्रियों ने भी संबोधित किया। प्रदेश में अगले वर्ष से तीन दिवसीय छत्तीसगढ़ लोक कला साहित्य और युवा महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। यह महोत्सव स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर हर साल 12 से 14 जनवरी तक आयोजित होगा। ये घोषणा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कल रायपुर में आयोजित पांच दिवसीय राज्योत्सव के समापन समारोह में की। श्री बघेल ने कहा कि राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव की तर्ज पर ही युवा महोत्सव का आयोजन होगा। इसके अंतर्गत विभिन्न विधाओं के लोक कलाकारों और लोक भाषा बोलियों के साहित्यकारों को उनकी अभिव्यक्ति के लिए मंच प्रदान किया जाएगा। इस महोत्सव में छत्तीसगढ़ी के अलावा हल्बी, गोंडी, कुड़ुख और सरगुजिया बोली के कलाकारों और साहित्यकारों को भी अवसर मिलेगा। साथ ही पंडवानी, भरथरी, सुआ और पंथी सहित छत्तीसगढ़ के पारंपरिक नाचा और गम्मत कलाकारों को भी अवसर दिया जाएगा।
छत्तीसगढ़ पुलिस में सिपाही से हवलदार और हवलदार से सहायक उप निरीक्षक एएसआई के करीब चार हजार पदों पर पदोन्नति की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। सभी जिलों में सिपाही से हवलदार के लिए करीब तीन हजार और हवलदार से एएसआई के लिए आठ सौ पैंसठ पुलिसकर्मी योग्य पाए गए हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पदोन्नति के लिए आवश्यक प्रक्रिया जल्द से जल्द संपन्न करने के निर्देश दिए हैं। इस संबंध में प्रदेश के पुलिस महानिदेशक डीएम अवस्थी ने सभी रेंज के पुलिस महानिरीक्षकों को योग्य हवलदार और एएसआई का प्रमोशन से पहले का कोर्स जल्द आयोजित करने को कहा है। छत्तीसगढ़ सहित देशभर में धनतेरस का त्यौहार आज पारंपरिक उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। धनतेरस के साथ ही पांच दिनों तक चलने वाला दीपावली का पर्व शुरू हो जाता है। आज के दिन धन वृद्धि के लिए कुबेर और स्वस्थ रहने के लिए आयुर्वेद के देवता धनवंतरी की पूजा की जाती है। धनतेरस का पर्व कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन मनाया जाता है। आज प्रदेशभर के बाजारों में खासी रौनक देखी जा रही है। राज्यपाल अनुसुईया उइके, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने प्रदेशवासियों को धनतेरस पर्व की बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। इस बीच राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने दिवाली के समय केवल पर्यावरण के अनुकूल हरित पटाखों का उपयोग करने का आदेश जारी किया है। इसे देखते हुए प्रदेश के पर्यावरण संरक्षण मंडल ने भी राज्य में केवल हरित पटाखों की बिक्री और उपयोग के निर्देश दिए हैं। कुछ खबरें संक्षिप्त में सुन लीजिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कम टीकाकरण वाले जिलों के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक करेंगे। छत्तीसगढ़ राज्य हज कमेटी के सचिव ने बताया है कि अगले वर्ष हज यात्रा के लिए कल एक नवंबर से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस पर आयोजित राज्योत्सव के दौरान राज्य अलंकरण समारोह में एनटीपीसी कोरबा को महाराजा रामानुज प्रताप सिंहदेव स्मृति श्रम यशस्वी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार एनटीपीसी द्वारा संयंत्र में दुर्घटना रोकने के लिए किए गए प्रयासों और सुरक्षा उपायों के लिए दिया गया। मुंबई में आयोजित ऑल इंडिया खेल प्रतियोगिता में आरक्षक प्रवीण कुमार ने स्वर्ण पदक, आरक्षक अंकित ने रजत पदक और आरक्षक अर्जुन सिंह ने एक रजत सहित दो पदक जीतकर दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे को गौरवान्वित किया है। कबीरधाम जिला पुलिस ने कुकदूर इलाके में दो महिला सहित चार आरोपियों को गिरफ्तार कर उनके पास से करीब बयालीस किलो गांजा जब्त किया है। इसकी कीमत लगभग साढ़े आठ लाख रूपए बताई जाती है। और दुर्ग पुलिस ने भी ओडिशा से आए दो आरोपियों के पास से साढ़े चार किलो गांजा जब्त किया है। दोनों आरोपियों को न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में एक दिसंबर से शुरू होगी समर्थन मूल्य पर धान खरीदी। किसानों को अपने बारदाने में भी धान बेचने की मिलेगी अनुमति। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रांत संघ चालक ने कहा कि छत्तीसगढ़ में धर्मांतरण की स्थिति चिंतनीय, इसे रोकने कानून बनाने का स्वागत करेगा संघ। छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस पर आयोजित राज्योत्सव का हुआ समापन। अगले वर्ष से स्वामी विवेकानंद की जयंती पर छत्तीसगढ़ लोक कला साहित्य और युवा महोत्सव का होगा आयोजन।
और छत्तीसगढ़ पुलिस में सिपाही से हवलदार और हवलदार से एएसआई के करीब चार हजार पदों पर जल्द होगी पदोन्नति। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।